तस्वीरे हिसार राजगर रोड पर इस्तीत गंगवा गाउं के महादेव डेरी पर है जहां सीम फ्लाइंग ने मिलावट की शुकायत मिलने पर चाबे मारी की है और दूद से बनने वाले प्रोडेक्ट कुछ आज के लिए सैंपल लिये हैं सीम फ्लाइंग टीम में शामिल फूट सेफ्टी इंस्पेक्टर डॉक्टर भवर सीह ने बताया कि हमें एक दूद डेरी पर दूद घी में मिलावट किये जाने की सुचना है लगातार मिल रही थी सुचना के अधार पर साथ सदस्य टीम ने महादेव डेरी नाम की दूद के उतपादन वाली फैक्टरी पर चापे मारी की तो वही टीम ने पूरी फैक्टरी का निरिक्षन किया आज की जो रेड है वो सी एम फ्लाइंग की इसार की टीम और सी आईडी की टीम जो है उनके ने तरफ में खादिश रक्षा विबाग की टीम जो है उन तीनों ने मिलके यहां पर एक रेड की है यहां पर महादेव डेरी के नाम से यह जो फैक्टरी है गंगवा में रिलाइ यहां पर प्रिपेर समान था उसके सारों की जो है सैंपलिंग की गई और साफ सफाई का यहां पर मलब संतोष जनक मिला है इनको और अच्छी इंप्रूव्मेंट के लिए बोला है और लाइसेंस इनके पास है यह लोग अपना काम जो है लाइसेंस के अधार पे सई कर इस वह सभी प्रकार के तयार प्रोडेक्ट हैं जैसे घी का है पनीर है क्रीम है दूद और दई है इन सभी का जो सेंपल है वह वाइड वटर है उसका भी सेंपल लिए गया है तो पूल मिला कर शैंपल लिए गये हैं एक्ट के हिसाब से इस सेंपल की जो भी रिपोर्ट ने बताए कि टीम ने वहाँ जाज कर दूद ही मखन दही पनीर क्रीम के सेंपल लिए हैं कुल मिलाकर शैंपल लिए गये हैं जो जाज के लिए लैबरिटी में भेजे गए हैं साथ ही उन्होंने बताए कि करीब वहाँ पर धाई घंडे तक उत बातकों के साथ पूरी फैक् टीम ने चापे मारी के लिए इंस्पेक्टर रिचपाल सिहा के नित्वत्त में साथ सदस्य टीम का गठन किया टीम में फूट सिफ्टी ओफिसर भवर सिहा चंदरभान आजाद नगर थाना के सब इंस्पेक्टर नरेश कुमार सहीत अन्य सदस्य मौजूद रहे सेंपल के पर टीम के तरफ से आगामी कारवाई की जाएगी हिसार से विनोज सेनी पंजाब के स्टी टीवी